Hey guys, I welcome you all to my channel SSC smart classes. तो फ्रेंड, आज की जो न्यूज़ है वो ssc aspirant के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। आपको भी पता है कि आप लोगों ने कुछ टाइम पहले ट्विटर कैंपेन चलाया था इस रिगार्डिंग कि एसएससी में जो वेटिंग लिस्ट है उसका प्रावधान होना चाहिए, लेकिन अभी एसएससी का उसकी तरफ क्या, अ, रुझान है, क्या इंक्लिनेशन है उसकी तरफ और क्या उनका रिप्लाई है वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप फ्रेंड देख सकते हैं उनका जो रिप्लाई है वो क्या आया है। 12 तारीख को ये उनका रिप्लाई आया है। Commission doesn't prepare waiting list, reserve list for open exams. Open exams like एक डिपार्टमेंटल एग्जाम होते हैं जो आपकी इंटरनल होते हैं प्रमोशंस के लिए। Open exam that is open to all, anybody can give it. Uh, so उसके बाद यहाँ पे इन्होंने सीधा सीधा लिख दिया कि उनके लिए कमीशन, uh, प्रिपेयर नहीं करेगा reserve list because these become difficult to operate in case of combined examination with number of post in different user department. कह रहा है कि अलग-अलग डिपार्टमेंट से जो नंबर ऑफ पोस्ट है और उन सब और उस केस में जब कंबाइंड एग्जामिनेशन होते हैं तो बहुत मुश्किल हो जाता है कमीशन को, क्योंकि ऑलरेडी जब वैकेंसीज रिपोर्ट होती हैं, डिपार्टमेंट जब एस कमीशन को रिपोर्ट करता है उसमें भी बहुत ज़्यादा दिक्कतें देखने को मिलती हैं। तो ऐसे में अगर कहीं पे कोई वैकेंसी खाली होती है तो डिपार्टमेंट को जो है वो रिपोर्ट करना पड़ेगा कमीशन को, फिर उसके अकॉर्डिंग मतलब इनका कहना है कि इनके ऊपर बहुत बर्डन बढ़ जाएगा। तो एसएससी इसकी तरफ बिल्कुल भी नहीं जाना चाहती वेटिंग लिस्ट। लेकिन आप ये देख रहे हो कि जो, अ, वेटिंग लिस्ट है बाकी दूसरी जगह होती है, जैसे मतलब आप स्टेट लेवल का कोई एग्ज़ाम देते हो तो वहाँ पे जो इंडिविजुअल इंडिविजुअल जो डिपार्टमेंट है वो रिपोर्ट कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है वो कंबाइंड एग्ज़ाम है, सेंट्रलाइज्ड एग्ज़ाम है और प्रोसेस को बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ना बना दे, तो इस वजह से इन्होंने, अ, ऐसा सीधा बोल दिया है कि हम जो है वो वेटिंग लिस्ट प्रिपेयर नहीं कर सकते, उनके लिए बहुत डिफ़िकल्ट ये प्रोसीजर है। आगे देखते हैं आगे, अ, ये क्या एक्शन लेते हैं, मतलब स्टूडेंट आगे इसकी तरफ जो है वो फिर से कैंपेन चलाएँगे, तो देखते हैं आगे इनका डिसीजन क्या रहता है। लेकिन अभी के लिए इन्होंने सीधा बोला है कि कोई वेटिंग लिस्ट नहीं निकालेंगे। सो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए सफिशिएंट होगी। सो प्लीज़ इस तरह की और इन्फॉर्मेशन के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए ssc smart classes को। धन्यवाद।